Hey all right and welcome to all. आज है लेक्चर नंबर ट्वेंटी, ठीक है। तो चैप्टर नंबर फोर्थ का थर्ड पार्ट कर लेते हैं। अभी तक देखिए आपने laxmikant में हमने क्या क्या पढ़ लिया। देखिए laxmikant की बुक आप सामने रखते होंगे पढ़ाने समय। तो प्रियम्बल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन हमने देखा, इस पे इनिशियल के मैंने ये बता दिया, पहला पैरा आपको समझा दिया है। प्रियम्बल को याद करने का जो ट्रिक है वो भी उसके लिए से भी अलग से वीडियो और पहले पार्ट में समझा दिया है, इंग्रेडिएंट्स बता दिए। जो सॉवरन, सोशलिस्ट और सेकुलर, डेमोक्रेटिक, रिपब्लिक, इन सब वर्ड का मतलब बता चुका हूँ। हर चीज़ जो भी नोट्स है नोट्स के भी फॉर्म में और जो बुक में दिया था मेंशन वो भी, ठीक है। प्रियम्बल का क्या सिग्निफिकेंस है, किस लीडर ने प्रियम्बल के बारे में क्या कहा, वो सब डिटेल में बता चुका हूँ। आज हम बात करेंगे preamble as a part of the constitution. क्या हमारे संविधान का प्रियम्बल पार्ट है या नहीं उसके बारे में, और प्रियम्बल को कैसे बदला जा सकता है, वो दो टॉपिक इंपॉर्टेंट हम करेंगे। ये 10 से 15 मिनट की वीडियो रहेगी, फिर उसके बाद ख़त्म कर लेंगे, ठीक है। बट आगे बढ़ने से पहले आप हमारे पेड कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए पेड कोर्सेज के बारे में सबसे पहले मैं बता देता हूं आप क्या करना। सबसे पहले आपको telegram में यहाँ पर देखिए सर्च बॉक्स देखने को मिल रहा है, उस पर आपको सर्च करना है pr publication. जैसे ही आप pr publication सर्च करते हैं तो आपको एक ग्रुप मिल जाता है ये वाला, ठीक है। तो इस ग्रुप के बारे में अभी मैं बताऊंगा आपको, बट उससे पहले आप हमारे पेड सब्सक्रिप्शन ले कैसे सकते हैं उसके बारे में आपको कुछ जानकारी दे देता हूं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दिए गए नंबर पर seven five zero five one three four eight nine one, इस नंबर पर आपको google pay या phone पे करना है, या डिटेल में डिस्क्रिप्शन में BANK ACCOUNT NUMBER या instamojo का लिंक होगा, आप उसमें payment कर सकते हैं। फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ का पूरे एक साल तक का आपको ये पेड सब्सक्रिप्शन मिलेगा, जिसमें जो ये laxmikant के हैंड रिटन नोट्स हैं वो भी मिलेंगे। आगे हम इन्वायरमेंट आई ए एस के जितने भी नोट्स बनाएंगे, यानी कि जितनी भी चीज़ें हैं आगे की वो तो मिलेंगी ही मिलेंगी। उसके साथ साथ डेली द हिंदू नोट्स, एनसीईआरटी की जिस्ट मिल जाएगी, फ़ोन गाइडेंस आपको मिल जाती है और डेली के बेसिस पर आंसर राइटिंग की जाती है। इस फ्री ग्रुप में आपको क्या मिल जाता है, देखिए डेली के बेसिस पे जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, आज है पंद्रह अक्टूबर, तो उससे पहले चौदह अक्टूबर में हमने एक दिन हम प्रीवियस ईयर का करते हैं, एक दिन करंट के बेसिस पर। तो यहाँ पर मॉडल आंसर भी हम पोस्ट कर देते हैं, ये फ्री ग्रुप है, तो इसको ज्वाइन करने के लिए pr publication, ठीक है। और जो पेड सब्सक्रिप्शन है, स्टार्टिंग के जो ये तीन ग्रुप दिख रहे हैं, जैसे स्टडी मटेरियल डेली के बेसिस पर आपको पीडीएफ यहाँ पर मिल जाती हैं, ठीक है। आपको हर दिन की laxmikant के नोट्स यहाँ मिल जाएंगे। एक होता है पेड सब्सक्रिप्शन, ठीक है, तो जिसके बेसिस पर यहाँ पर आंसर राइटिंग अपनी पोस्ट कर सकते हैं जो भी एस्पिरेंट है। और एक होता है करंट नोट्स, जिसके बेसिस पर डेली के बेसिस पर द हिंदू नोट्स आपको मिल जाते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पर से आप ये ले सकते हैं। बाकी आज स्टार्ट करते हैं प्रियम्बल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है। अगर किसी को भी अभी भी डाउट है कैसे लेना है तो आप एक नंबर व्हाट्सएप कर लीजिए नोट seven five zero five one three four eight nine one, ठीक है। इस नंबर पर व्हाट्सएप करके आप ज़्यादा जानकारी ले सकते हैं कि किस तरह से पेड कोर्सेज को ज्वाइन करना है। इस नंबर पर कॉल भी कर सकते हैं ताकि आपको जानकारी अगर पता करनी हो तो ना। Preamble as a part of the constitution. अब आगे बढ़ लेते हैं किस तरह से constitution as a preamble of part है या नहीं वो डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले हुआ क्या, देखिए अगर आप बुक के बारे में देखेंगे, बुक पे क्या मेंशन है कि बहुत सारे जो प्रियम्बल के बारे में, देखिए कॉन्सेप्ट बहुत सिंपल है कि कॉन्स्टिट्यूशन जो प्रियम्बल है, प्रियम्बल है वो कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है या नहीं, ठीक है, प्रियम्बल है वो कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है या नहीं, या वो अलग है, ठीक है, तो इस बारे में पूरी डिस्कशन है। तो अगर आप लक्ष्मीकांत के पैराग्राफ में देखेंगे तो बेरूबारी यूनियन दिया है, बट छोटा सा है। फिर उसके बाद Kesavananda Bharati case, LIC case और ये तीन केसेस दिए हैं। तो ये तीन केसेस हमें बता दिए हैं कि प्रियम्बल कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है या नहीं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हैंड रिटन नोट्स से, उसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में और भी डिस्कस करूंगा। बेरूबारी यूनियन केस 1960, सुप्रीम कोर्ट अपना डिसीजन सुनाती है और इनिशियल में ये बोला जाता है कि प्रियम्बल हमारे संविधान का पार्ट नहीं है, फाइनल खत्म, ठीक है। इतना आपको समझ में आ गया होगा कि बेरूबारी यूनियन केस आता है 1960 में और सुप्रीम कोर्ट ये कहता है कि प्रियम्बल कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट नहीं है, पहला। अब आपके माइंड में ये भी आ रहा होगा यार कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट होने या ना होने से क्या मतलब है। सिंपल सी बात है, अगर वो कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट होता है तो जितने भी कॉन्स्टिट्यूशन के प्रोविजन होंगे उस पर अप्लाई होंगे, चाहे वो किसी पार्ट को डिलीट करना है या नहीं, किसी पार्ट को अमेंड करना है तो कैसे करना है, वो उस पर फिर अप्लाई होंगे। इसलिए ये जानने की बहुत ज़्यादा ज़रूरी ये हो जाता है कि प्रियम्बल आखिर कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है या नहीं, या प्रियम्बल अलग है कॉन्स्टिट्यूशन अलग है, इसके बारे में बहुत ज़्यादा डिस्कशन हुआ। तो 1960s में सबसे पहला केस आता है सुप्रीम कोर्ट बेरूबारी यूनियन केस में ये बोलते हैं कि प्रियम्बल पार्ट नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन का, पहले माइंड में ये रख लो, ठीक है, फिर प्रेजेंट वाली चीज़ आप रख सकते हैं। ओके, नाउ पहला ये हो गया। अब देखो थोड़ा सा मैं, हालांकि प्रीलिम्स के लिए आपको सिर्फ ये जानना है कि बेरूबारी यूनियन केस आया था और उसमें सुप्रीम प्रियम्बल पार्ट नहीं बताया गया था, पहला ये। बट मैं थोड़ा सा आपको ये जानकारी दे दूं कि बेरूबारी यूनियन केस था क्या, ये भी तो आपको पता होना चाहिए ना नॉलेज के लिए, ठीक है। ज़्यादा इसमें आपसे इंटरव्यू में पूछ सकते हैं, मेंस में तो बहुत मुश्किल से पूछा जा सकता है, बट मेंस में भी कुछ इनडायरेक्टली अगर आपको इंक्लूड करना हो तो आप ये बता देता हूँ। होता क्या है, भारत और पाकिस्तान के बीच में बाउंड्री है, सिंपल सी बात है, लाइन बनी हुई है ना, कितना यहाँ से पाकिस्तान का बॉर्डर होगा, यहाँ से भारत का बॉर्डर होगा, तो वो फिक्स्ड की थी हमारे रेड क्लिफ साहब ने, ठीक हो गया कि यहाँ से भारत का होगा, यहाँ से पाकिस्तान का होगा। धीरे धीरे क्या होता है, डिस्प्यूट अराइज होते रहते हैं और due to omission in written text, अब क्या होगा, किसी एक डॉक्यूमेंट में लिखा होगा ना यहाँ से यहाँ तक की बाउंड्री, जैसे आपकी ज़मीन होती है, आप रजिस्ट्री कराने जाते हैं, ठीक है, तहसील में जब आप रजिस्ट्री कराने जाते होगे, जो खाता खतूनी होती है, ठीक है, खाता खतूनी आप बोलेंगे खाता खतूनी दे दो तो आपके नाम, आपके परदादा, ये सब नाम उस पर होते हैं कि आपकी ज़मीन कितने तक है। तो वैसे ही रेड क्लिफ ने भी सिंपल सी बात है कि रिटर्न डॉक्यूमेंट बनाया होगा जिसमें बोला होगा कि यहाँ से भारत का पार्ट है, यहाँ से पाकिस्तान का पार्ट है।
बट बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं रेडक्लिफ भूल गए हैं मेंशन करना। उसमें से एक है बेरूबारी। अब बेरूबारी यूनियन एक जगह है, एक टेरिटरी है जलपाईगुड़ी थाना में, ठीक है, कहाँ? जलपाईगुड़ी थाना में। अब यहाँ पर होता है एक थाना होता है, सब इंडिया और पाकिस्तान के बीच में थाने के बेसिस पर बढ़ रहे होते हैं, एक छोटी छोटी टेरिटरी है। तो जलपाईगुड़ी थाना में एक जगह का नाम है बेरूबारी यूनियन नंबर 12। अब इसको रेडक्लिफ साहब मेंशन करना भूल गए कि यार ये पाकिस्तान की तरफ जाएगा या भारत की तरफ जाएगा। तो बाउंड्री लाइन थाना के बेसिस पर डिसाइड होती थी और यहाँ पर जलपाईगुड़ी थाना का बेरूबारी यूनियन नंबर 12 है, ये मेंशन करना भूल गए। अब धीरे धीरे बात आती है कि इसको रिजॉल्व कैसे किया जाए। अब भारत भी आज़ाद हो चुका है, पाकिस्तान भी आज़ाद हो चुका है। तो नेहरू नून एग्रीमेंट होता है उन्नीस सौ अट्ठावन में, और ये डिसाइड किया जाता है कि आधा पार्ट पाकिस्तान को देंगे और आधा पार्ट भारत को देंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन यहाँ पर ये उठता है कि regarding the power of parliament to transfer the territory of Berubari to Pakistan. अब सवाल ये उठता है इस केस से कि पार्लियामेंट के पास ऐसी कौन सी पावर है जिससे कि यार हमारा एक ज़मीन का हिस्सा हम पाकिस्तान को दे रहे हैं। ये पावर आती है 368, आर्टिकल नंबर 368 से, जो कि अमेंडिंग पावर होती है। नाइन्थ अमेंडमेंट एक्ट 1960 में देखने को मिलता है और नाइन्थ अमेंडमेंट एक्ट 1960 में ये ट्रांसफ़र भी कर दी जाती है, ठीक है। और बहुत सारी चीज़ें हमें देखने को मिलती है, जैसे डिस्प्यूट है between Assam, Punjab, West Bengal, union territory of Tripura, ठीक है। इंडिया और पाकिस्तान में जो भी डिस्प्यूट थे इसमें धीरे धीरे सेटल करने लगे थे। तो ये बेरूबारी था। तो बेरूबारी किसी एक किसी आदमी का नाम नहीं है, एक एक सोच लो कि पार्ट है, कोई ज़मीन का टुकड़ा है जिसके बारे में ये डिस्प्यूट हुआ था। ये तो मैंने बेरूबारी की हिस्ट्री आपको बता दी, कुछ ऐसा था। हिस्ट्री जानने की बिल्कुल भी जरूरी नहीं है जब हम preamble as a part of the constitution पढ़ रहे हैं। बस ये जान लो कि बेरूबारी यूनियन केस 1960 में सुप्रीम कोर्ट ने ये बताया कि preamble is not a part of the constitution, ठीक है। इतना सब आप समझ गए होंगे, सही है। अब देखो, अब दूसरा केस आता है। अभी भी लोगों को लग रहा है कि प्रियम्बल को हमारे संविधान का हिस्सा बनाना चाहिए। नाउ सेकंड केस आता है केशवानंद भारती केस। 1960 के बाद सेकंड केस आता है 1973 में केशवानंद भारती केस। 1960 वाला बेरूबारी यूनियन केस, उसके बाद आता है 1973 का केशवानंद भारती केस। अब सुप्रीम कोर्ट का जब डिसीजन आता है तो सुप्रीम कोर्ट ये बोलते हैं कि preamble is a part of the constitution. जो प्रीवियस रूलिंग थी अपनी ओवर रूल करके ये बोल देते हैं कि प्रियम्बल हाँ अब कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा है, ठीक हो गया। 1973 में बोल दिया गया। केशवानंद भारती, मैं आपको बता दूं केशवानंद भारती हाल ही में गुजर गए हैं, उनकी डेथ हो गई है, ठीक है।
द हिंदू में इनके बारे में मैंने आर्टिकल भी कवर किया था, ठीक है। तो केशवानंद भारती केस के जो केशवानंद हैं वो उनकी डेथ हो गई है, ठीक है। नाउ एक बहुत बेसिक स्ट्रक्चर आता है कॉन्स्टिट्यूशन का, मैं बहुत बड़ी, हम हिस्टोरिकल उसका सिग्निफिकेंस मानते हैं केशवानंद भारती केस का। मैं डिस्कस करूंगा जब भी अमेंडमेंट की बात बारे में बात आएगी। आई थिंक नाइन्थ या टेंथ चैप्टर है, अभी तो हम फोर्थ चैप्टर में पहुंचे हैं। नाउ उसके बाद थर्ड जो केस आता है वो है L I C of India case 1995। Supreme court बोलते हैं कि preamble is an integral part of the constitution. धीरे धीरे जब समय बीतता जाता है, अलग अलग केसेस सुनाई होती जाती है, तो L I C of Indian case 1995 में सुप्रीम कोर्ट फिर से जजमेंट देते हैं कि यस, प्रियम्बल भारत का कॉन्स्टिट्यूशन का एक इंटीग्रल पार्ट है। तो सिंपल सी बात, इससे आप क्या समझे कि कॉन्स्टिट्यूशन के जितने भी प्रोविजन हैं आप प्रियम्बल में भी अप्लाई होंगे। कि कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ भी बदलाव करना है, कुछ भी चीज़ है, प्रियम्बल से कुछ भी हटाना है ना, तो आप यूं ही नहीं हटा सकते अगर वो बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट है। अब बेसिक स्ट्रक्चर है या नहीं कौन बताएगा, सुप्रीम कोर्ट ही बताएगी फाइनल में। जैसे फंडामेंटल राइट बेसिक स्ट्रक्चर होते हैं, हम उसको रिमूव ही नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो अब यहां तक आपको समझ में आया होगा कि अभी कोई आपसे पूछे कि प्रियम्बल क्या, भाई साहब बताइए कि कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है या नहीं, आप कहेंगे यस, पहले नहीं था, आप कहेंगे L I C of India Kesavananda Bharati case के बाद यस ये पार्ट रहा है भारत का। ये चीज तो मैं ऑलरेडी बता चुका हूं, पहले कॉन्स्टिट्यूशन इनेक्ट हुआ, देन उसके बाद प्रियम्बल को इनेक्ट किया गया। प्रियम्बल के बारे में कुछ दूसरी जानकारी में मैं आपको बता देता हूं। Preamble is neither a source of power to legislature. Legislature यानी कि जो हमारे कानून बना रहे हैं, एमपीज हैं लोकसभा और राज्यसभा में, हालांकि प्रियम्बल उनके लिए कोई पावर का सोर्स नहीं है कि यार प्रियम्बल प्रियम्बल कॉन्स्टिट्यूशन में होगा तो लेजिस्लेचर को कोई पावर नहीं देगा। Nor a prohibition upon the power of legislature, ना ही कोई रेस्ट्रिक्शन लगाता है, ठीक है। तो ये प्रियम्बल के बारे में थोड़ी सी बेसिक चीज है कि प्रियम्बल ना ही लेजिस्लेचर की पावर रेस्ट्रिक्शन करता है, यानी कि कुछ करने से मना नहीं कर सकता, और ना ही पावर देता है। Preamble are non justiciable in nature. Non justiciable का मतलब होता है प्रियम्बल का कोई भी पार्ट अगर वॉयलेट किया जा रहा है, सपोज आपको लगा कि प्रियम्बल में कोई चीज मेंशन है और उसकी वॉयलेट किया जा रहा है वॉयलेशन, तो आप सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के पास नहीं जा सकते हो, तो नॉन जस्टिसेबल इन नेचर है। Provision are not enforceable in court of law, जैसे मैंने बोला कि आप सुप्रीम कोर्ट के पास नहीं जा सकते, हालांकि आपका अगर मौलिक अधिकार यानी कि फंडामेंटल राइट वॉयलेट हो रहा है तो वो जस्टिसेबल इन नेचर होता है। तो आई थिंक मैं यहाँ पर ये करा चुका हूँ जो भी आपको पढ़ना था। ओके, अब मैं थोड़ा सा बुक के, जैसा मैंने बोला था कि जो भी बुक होगी वो भी मैं बताते हुए चलूँगा, ठीक है। जो भी बुक का होगी वो भी मैं बताते हुए चलूँगा कि बुक में कौन सा पैरा लिखा गया और कौन सा आपको पढ़ना है। देखिए बुक का इनिशियल में preamble as a part of the constitution में सबसे पहले वही लिखा है बेरूबारी यूनियन केस, और उस पर मैंने बता दिया है, उसके थोड़ी सी डिटेल भी दे दी है। उसके बाद Supreme Court is not a power, फिर केशवानंद भारती केस है, preamble is a part of the constitution, ठीक है। आ, उसके बाद L I C of Indian case आ गया है, Supreme Court again held that preamble is an integral part of the constitution. और प्रियम्बल देखिए वही है कि प्रियम्बल को भी इनेक्ट किया कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में, बट कॉन्स्टिट्यूशन इनेक्ट करने के बाद, ठीक है, ये भी मैंने बता दिया। हाँ, the reason for inserting the preamble at the end. अब यहाँ पर थोड़ा सा मैं रीजन बता देता हूँ, जैसा मैं हर बार कहता हूँ कि कॉन्स्टिट्यूशन पहले इनेक्ट हुआ, प्रियम्बल बाद में इनेक्ट हुआ। अब इसके पीछे रीजन क्या है, यहाँ पर जैसा लिखा गया है, the reason for inserting the preamble at the end was to ensure that it was in conformity with the constitution as adopted by the Constituent Assembly, यानी कि उसके पैरेलल चले, ठीक है। While forwarding the preamble for votes the president of Constituent Assembly said, अब जो प्रियम्बल को जो है प्रेसिडेंट हैं जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के, कौन है आपको बताना है। सबसे पहले कौन थे, लेटर वो टेम्परेरी पीरियड के लिए बने, फिर उसके बाद कौन बने, ठीक है, प्रेसिडेंट आपको बताने। उन्होंने प्रियम्बल के बारे में बोला, the question is that preamble stands part of constitution, the motion was then adopted, hence current opinion held by Supreme Court that preamble ये पार्ट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है, ठीक है, उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। ये देखने को मिला बाद में प्रियम्बल इसलिए इनेक्ट किया ताकि वो उसके पैरेलल चल रहा है या नहीं देखने को। बाकी इसके दो चीज़ें हमने नोट कर ली हैं, हालांकि मैं पहला पैराग्राफ पूरा ही आपको बता चुका हूं फिर, ठीक है। अब देखो लास्ट वाला जो टॉपिक है, अमेंडेबिलिटी ऑफ द प्रियम्बल। अब मैंने कहा अगर प्रियम्बल को बदलना है, इससे पहले ही आपका आंसर बन चुका है, यानी कि हमने बोला कि कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है प्रियम्बल, तो आर्टिकल 368 में Berubari Union 1960, preamble can be amended, no amendment done to basic structure. अगर प्रीलिम्स में आपसे ये क्वेश्चन आता है कि क्या प्रियम्बल को कभी अमेंड नहीं किया जा सकता, तो वो आंसर नो होगा। प्रियम्बल को अमेंड किया जा सकता है, ये याद रखना। प्रियम्बल में बदलाव किया जा सकता है हमारे पार्लियामेंट के द्वारा under article 368, but no amendment done to basic feature. यानी कि कहने का मतलब क्या है कि जो भी बेसिक फीचर है, अब बेसिक फीचर क्या होगा, आपके माइंड में होगा यार बेसिक फीचर क्या होता है, क्या होता है, क्या होता है। अभी नाइन्थ चैप्टर आएगा तो मैं बता दूंगा, पर बेसिक फीचर अभी ये जान लो कि सुप्रीम कोर्ट डिसाइड करती है कि ये बेसिक फीचर है या नहीं, या बेसिक फीचर को वायलेट कर रही है। सुप्रीम कोर्ट ने कुछ बताया है जैसे फंडामेंटल राइट, डीपीएसपी, ये बेसिक फीचर है, बहुत सारी इमरजेंसी प्रोविजन, ये बेसिक फीचर है, इनको संविधान से कभी हटाया नहीं जा सकता है, ठीक है। तो आर्टिकल 368, तो आपके माइंड के लिए बता दूं प्रीलिम्स के लिए कि यस प्रियम्बल को बदला जा सकता है, उसमें सुधार किया जा सकता है, बल्कि उसके बेसिक स्ट्रक्चर को या बेसिक फीचर को हटाया नहीं जा सकता, उस पर सुधार नहीं किया जा सकता, ठीक है। तो एट द एंड आप कहेंगे यार ये तो कंफ्यूजन वाली बात है, आप कह रहे हैं एक बार अमेंड किया जा सकता है बट बेसिक फीचर में कोई उस पर सुधार नहीं होगा। अब मैं इसको अच्छे से आपको समझा देता हूं कि एक्चुअल में आपका कॉन्सेप्ट यूपीएससी के लिए कैसे पढ़ना है। क्वेश्चन अगर सपोज ऐसा आता है कि क्या प्रियम्बल में।
preamble can not be amended या preamble can not be amended, ऐसा आता है तो वो ऑप्शन रॉन्ग होगा, क्योंकि प्रियम्बल को बदला जा सकता है। एक्सेप्शन थोड़ा ना पूछा ना, एक्सेप्शन का मतलब होता है कि यस प्रियम्बल में जो बेसिक फीचर होगा उसको नहीं बदल सकते, बाकी सब चीज़ बदल सकते हो। इसका मतलब फाइनल आपके पास रिजल्ट क्या आया कि यस प्रियम्बल को बदला जा सकता है। अगर आप अपने एस्पिरेंट किसी यूपीएससी एस्पिरेंट से डिस्कशन कर रहे हैं तो ये पूछिए कि हाँ क्या प्रियम्बल को बदला जा सकता है या नहीं, तो यस बदला जा सकता है। वो कहेंगे कैसे बदला जा सकता है, आप कहेंगे पार्लियामेंट के पास पावर है कि आर्टिकल 368 का यूज़ करके प्रियम्बल में बदलाव किए जा सकते हैं, हालांकि प्रियम्बल के जो बेसिक फीचर हैं वो नहीं बदलेंगे, ठीक है, बाकी पूरा बदला जा सकता है प्रियम्बल। अब आपका दोस्त कहेगा कि यार बेसिक फीचर क्या होता है, अब आप कहेंगे कि बेसिक फीचर हालांकि डिफाइन नहीं है, बट जब वो बदला जाएगा तो फाइनल रिजल्ट सुप्रीम कोर्ट के पास जाता है, सुप्रीम कोर्ट बताएगी कि यस ये बेसिक फीचर है तो इस पर बदलेंगे नहीं, बेसिक फीचर नहीं है तो पार्लियामेंट के पास पावर है कि वो डिलीट कर सकती है उस प्रोविजन को। नाउ तो इस तरह से सुधार मैंने आपको बता दिया जो भी चीज़ें थी, ठीक है। अब लास्ट में एक और चीज़ बता देता हूँ कि जो प्रियम्बल है वो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट के दौरान एक बार, सिर्फ एक बार फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट में उस पर सुधार किए गए। तो मतलब आपको पता चल गया ना कि यह सुधार हुए हैं, अमेंड किया जा सकता है। एसएसआई यानी कि सॉवरन, सोशलिस्ट और इंटीग्रिटी, मतलब सॉवरन तो नहीं, सोशलिस्ट, सेकुलर और क्योंकि सॉवरन तो हम अगस्त में ही हो चुके थे, ठीक है, सॉवरन, सॉवरन नहीं, सोशलिस्ट, सेकुलर और इंटीग्रिटी, ये तीन वर्ड जोड़ दिए गए फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा। अब मैं थोड़ा सा ये बता देता हूँ पैराग्राफ में अगर कुछ चीज़ मिस हुआ है या मतलब मिस तो कुछ नहीं, जो भी नोट्स हैं वो मैंने बता दिया, कुछ चीज़ समझाना है तो मैं ये भी चलता हूँ कि वो टॉपिक अगर पहले नोट्स से पढ़ा दो, फिर कोई आपको लगे कि समझाना है तो वो मैं समझा दूंगा, ठीक है। आ, ये मैंने बता दिया है पूरा। डिस्ट्रॉय, देखो it was urged that preamble can not be amended at it is not a part of the constitution. Initial में क्या हुआ था देखो, आ, ये बोला गया था कि प्रियम्बल को नहीं बदला जा सकता क्योंकि वो कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट नहीं है, बट बाद में जब धीरे धीरे केसेज आए, the Supreme Court however held that preamble is a part of constitution, फिर उसमें ये देखने को मिला कि यस प्रियम्बल को अमेंड किया जा सकता है, हालांकि उसका बेसिक फीचर को बदला नहीं जाएगा, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दिया, ओके। और स्टार्टिंग में ये देखो कहाँ से शुरुआत हुई, केशवानंद भारती केस से, ठीक है। Preamble can be amended under article 368, पहला जो पैराग्राफ लिखा है, arose for the first time in history case of Kesavananda Bharati case, ठीक है, कि केशवानंद भारती केस से जब प्रियम्बल को पार्ट बताया गया तो उस पर बदला जा सकता है, ठीक है। और प्रियम्बल को एक बार बदला गया है, सोशलिस्ट, सेकुलर और इंटीग्रिटी ऐड किया गया है, तो एक बार हमें देखने को मिल गया। अब ये पूरा आर्टिकल, पूरा चैप्टर हो चुका है। अब जो नया चैप्टर है वो यूनियन एंड इट्स टेरिटरी होगा, अगला चैप्टर डिटेल में हम करेंगे, ठीक है, ओके।
कुछ बड़ा चैप्टर नहीं है, ठीक है। बाकी आज की इस वीडियो में इतना ही। फिर से बता दें पेड कोर्सेज के बारे में, क्योंकि ये आपके लिए ही बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। आप ये नर्सरी क्लास के बच्चे की फीस होती है जो हम आपको ये पूरी सर्विसेज अवेल करा रहे हैं। ये सिर्फ स्टैटिक पोर्शन नहीं है। द हिंदू के डेली के बेसिस पर आप अगर नोट्स नहीं बना पाते या डिटेल में नहीं पढ़ते तो आप द हिंदू के नोट्स, ठीक है, कभी भी देख रहे हैं आपका मिस हुआ है कोई इशू नहीं है। जो प्रीवियस मंथ की मई 2020 से पीडीएफ है ये आपको मिलती रहती है, ठीक है। तो आपको अगर लेना हो तो 7505134891 इस नंबर पर आप व्हाट्सएप या कॉल कर सकते हैं। और डायरेक्ट आप अगर आप payment करनी है तो आप payment कर सकते हैं। उसके बाद सेम नंबर पे payment की screenshot व्हाट्सएप करनी है, हम आपको ऐड कर लेंगे अपने प्राइवेट ग्रुप से, जहां पर सभी मटेरियल आप एक्सेस कर पाएंगे। दूसरा, हमसे फ़ोन गाइडेंस भी आप ले सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। Thank you.